मानिय मंत्री जी, दन्यवाद अध्यक्स मोदे, with your permission sir, I move that the bill further to amend the constitution of India be taken into consideration, the constitution 1 and 8 and 28th amendment bill 2023, मैं अध्यक्स मोदे, इस bill की कुछ जानकारिया, सद्रदन के पटल पर आपके अनुमति से रखना चाहता हूँ, अध्यक्स मोदे, ये constitution amendment bill है, और महतवपून bill है, महिला सस्क्तिकरिन की दिशा में एक बढ़ता हुआ कदम है, दुनिया को भी दिशा दिखाने वाला ये बिल है, अमरतकाल की बेला में, भारत को विक्सित भारत बनान की दिशा में, एक महतवपून कदम बढ़ाने वाला भी ये बिल है, मानेने अध्यक्स मोदे, जैसे मैंने कल जिक्र किया था, कि बाबा साब भीमराब अमेड कर जी ने, 25 नॉवंबर 1949 को, जब समिधान बन गया था, और उनका अंतिम भाष्ण था, तो उन्होंने एक चेताव नी दी थी, कि 26 जनुवरी 1950 को राजनितिक समानता तो प्राप्त हो जाएगी, लेकिन सामाजीक और आर्थिक सेतर में जो ऐसमानता रहेगी, उसे आने वाली सरकारों को दूर करना होगा, उन्होंने ये भी काता, मैं कोट अनकोट कहना चाहता हूँ, 26 जनुवरी 1950 को हम परस पर विरुदी जीवन में परवेश करने जा रहे हैं, राजनीती में हमारे याँ समानता होगी और सामाजीक और आर्थिक जीवन में ऐसमानता होगी, राजनीती में हम एक वक्ती एक मत के सिदान्त को मानता देंगे, हमारे सामाजीक और आर्थिक जीवन में हम अपनी सामाजीक और आर्थिक सरंचना के करन एक वक्ती एक मुल्य किसी धानत नकारते रहेंगे इस विरोधा पूर्ण जीवन को हम कब तक जारी रखेंगे तक कब तक हम अपने सामाजी और आर्थिक जीवन में समानता से लोगों को वंचित रखेंगे अब इसके बाद जो सरकारे आईए बाबा साब के इस चेतावनी को भी ध्यान में जादा नहीं रखा है ऐसा नहीं है कि उन्होंने योजना नहीं बनाई सामाजीक आर्थिक समानता लाने की लेकिन जैसे ही 2007 में नरेंदर मोदी जी आते हैं परदानमंत्री के रूपमें देश में उसके बाद से सामाजीक आर्थिक ऐस समानतों को दूर करने के लिए बहुत सी लाएम जिसमें महिला वे सबस्क्रांद को समानता ना की बदाएं है यहाजंदा को समानता यह गलें नहीं गरमें टौँलेट मंने हैं तो यह समानता लाने का अधिकार महिवला दोजार सब्दा के बाद इसने स्केल भी बढ़ाये योजनाओं में बजट भी बढ़ाया और स्पीट भी बढ़ी इसलिए मैं यह कहना चाहता हूं कि बारत के समिधान की प्रस्ता होना में सामाजी और आर्थी नयायका भी उलेख है और परतिष्टा और अवसर की समानता का इस बिल से मैलाओं की प्रतिष्टा तो बढ़ेगी आउसर की समानता भी बढ़ेगी मैलाओं को रिप्रेजेंटेशन मिलेगा इसके महतवपूर्ण च्यार ऐसे क्लोज हैं जिनका मैं जिकर करना चाहूंगा कि इन हम जो इस बिल के माधियम से अमेंडमेंट कर रहे हैं इस इसमें च्यार महतवपूर्ण क्लोज हैं बाकी जो चर्चा होगी उसके बाद जो विश्या आएंगे उसका बाद में उतर देना का उसर मिलेगा आप देंगे तो मैं दूंगा पहला जो क्लोज है वो समिधान का आर्टिकल 239 उसमें हम एक 239AA जोड रहे हैं जिससे नेशनल कैपिटल दिली की असेमली में महिलाओं के लिए 33% सीट का रिजर्वेशन सुनिश्यत होगा यह इस फर्स्ट अमेंडमेंट क्लोज है इस बिल में क्लोज 2 फिर हम दूसरा क्लोज 3 जोड रहे हैं जिसमें 330 आर्टिकल जो समिधान का है उसमें 33A एक हम सेक्षन जोड रहे है आर्टिकल जोड रहे हैं जिसके अनुसार महिलाओं के लिए लोग सबा में 33% आरक्षन होगा लोग सबा में यह बहुत बड़ा कदम है अध्यक जी बहुत बड़ा कदम है और तीसरा संसोदन बिल के क्लोज 4 के अनुसार समिधान के आर्टिकल डबल 3 2 के बाद एक नया आर अनुसार महिलाओं के लिए यह आरक्षन 15 सालों के लिए प्रभावी रहेगा 15 सालों के बाद अगर इसको बड़ाना है तो यह संसद ही तै करेगी यह संसद को अधिकार रहेगा और यह जो सीटें हैं जितनी आज है जैसे जैसे सीटें बढ़ती जाएगी 33 परसेंट के अनुसार महिलाओं का आरक्षन भी बढ़ता जाएगा अब मैं थोड़ा सा कि काफी कल भी चर्चा हुई मैं थोड़ी हिस्टी देना चाहता हूँ कि भारतिये जनता पार्टी ने अपने राष्टिय कारिकारणी की बैठेक जो वडोद्रा में हुई उसमें सबसे पहले संसोदन करके महिलाओं को ससक्त करें पार्टी में इसके लिए 33 परसेंट महिलाओं से पत भरे जाएंगे ऐसा निरने किया उसके बाद वातावन बना दूसरी पार्टियों में भी प्रेसर आया अब किया नहीं किया मुझे पता नहीं है लेकिन उसके बाद से बाज़बा लगातार लोगसभा और रहसभा में 33 परसेंट सीटे आरेशित करने के लिए निरनतिर परियास करती रही और जब अटल जी क के समय 99 में महिला आरेक्ष्ण विदेग लोगसभा में प्रस्तुत किया गया और उपलब्त रिकॉर्ड के अनुसार 1996 में 11 वी लोगसभा के दौरान एस्टिक दोगोड देवकोडा के समय भी ये पहली बार प्रस्तुत हुआ उसके बाद ये कमिटी में चला गया और कमिटी ने रिपोर्ट दी रिपोर्ट देने के बाद लोगसभा भंग हो गई तो वो बिल भी समावत हो गया मैं ये हिस्ट के बाद नौ पाद नौ मार्स 2010 को ये बिल राजे सबा में चर्चा के लिए लाए गया दो दिन चर्चा हुई चर्चा का दौरान बिरोध भी काफी हुआ कुस सांसदों ने बिल की कौपयां भी फाड़ी लेकिन अंतते राजे सबा से ये बिल पास हुआ इसमें भाज़प हमें कम्शने कर्मुनिकेट हो गया लोगस आ है कि सेकर्ठी जनल इसको पड़ दिया तो यह लोगस अधिर्रिट्जि हो गया और प्रॉपर्पर्यटी हो गया तो उसके बाद कैई बार हम प्रतिपक्स में थे उस समय हम लेकिन इनको सत्ता सुख का ज्यादा विश्य था इस बिल के बारे में चिंत्या कम थी इसलिए बिल लेके नहीं आए फिर लोगसभा जैसे भंग हुई लोगसभा में इनके फिरिड में चर्चा के लिए नहीं आया फिर मैं यह कहना चाहता हूं कि यह कल जो अन्यसेसरी विवाद करें थे समिधान में साब लिखावा है आर्टिकल बन जीरो सेवन के सब आर्टिकल फाइव में प्रावदान है यदि कोई भी लोगसभा में लंबीत है तो वे लोगसभा के विक्ड़न के साथ ही लेप सुझाएगा इडिजे कांस्टिविसल प्रविजन तो मैं आपके माधियम से यह कहना चाहता हूं कि यह हम जरूर घ्यान में लाएंगे क्योंकि एक कविटा के माधियम से अभी का वाशन में समापत करना चाहता हूं नारी के बारे में हमारे सास्त्रों में लिखा है तुम सिर्ष्टी की आधार शिला तुम से मानव को प्रान मिला संगीत तुम्हारा कणकण में तुमने जीवन में रंग भरा तुम मा भी हो और बेटी भी तुम बैन और अर्धांगनी तुम प्रेम भी हो और सक्ती भी तुमसे ही जीवन पूर्ण हुआ ये बिल पास करो जिससे ये हमारा प्रतिनित्वाला मामला भी पूर्ण होगा बहुत पो तेने बदेखिए